तो यार मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जिनकी कॉलेज में फाइव सी जी पी ए थी तो उन्होंने बड़ी बड़ी कंपनीज निकाली। तुम अपने पेरेंट्स के फेस पे जब वो तुम देखते हो ना स्माइल या फिर वो खुशी देखते हो तो तुम्हें अंदर से खुशी होती है।
हम्म। अपनी पूरी स्कूल लाइफ के दौरान ना मैं अपने आप को यार एक average student मानता था, शायद आज भी मानता हूं। और आज वाली वीडियो के लिए यार मैंने एक अपने ऐसे सीनियर से बात करी है जो अभी अभी कॉलेज से पास आउट हुए हैं, सिर्फ 21 साल के हैं, he is just 21 years old, और उनका यार 42 lakhs का सीटीसी लगा है Microsoft में, ठीक है। कॉलेज से निकलते ही सोचो यार 42 लाख रुपीस का सीटीसी। तो आज यार हम उनकी जर्नी जान रहे होंगे और मैंने बहुत कंडेंस्ड वे में यार इस वीडियो में उनसे ये क्वेश्चन पूछा है कि अगर हम एक एवरेज बच्चे हैं, हमने कुछ भी नहीं किया, कोडिंग हमने अभी शुरू भी नहीं करी, तो क्या हम इस वाले पैकेज को अस्पायर कर सकते हैं और ये वाला पैकेज हम निकाल सकते हैं? इसी क्वेश्चन का यार आज आंसर दे रहे होंगे निशांत भैया। तो भैया सबसे पहले आप मेरे को ये बताओ कि आप अपने आप को सही में कैसे average student मान सकते हो? आपने Microsoft निकाल लिया, बड़ी बड़ी कंपनीज निकाल ली, यूट्यूब पे मचा रहे हो, भैया का चैनल है, तो कैसे मतलब सब कुछ कैसे ये सब करके आप एवरेज कैसे बोलते हो अपने आप को?
तो फर्स्ट ऑफ ऑल यार thank you for inviting me on your channel Yash. तो यार एवरेज मैं हमेशा से स्कूल में भी जब था तो कभी भी ऐसे क्लास टॉप नहीं कर रहा होता था, ठीक है, टॉप टेन में भी नहीं आ रहा होता था, मैं मजाक नहीं कर रहा seriously.
हम्म।
I was like an average kid जिसके ठीक ठाक मार्क्स आ जाते थे, बट nsit में आने के बाद यार तुम अगर अपने स्कूल के टॉपर थे ना तो यहाँ पे सब अपने स्कूल के टॉपर हैं। तो वही हुआ था फर्स्ट ईयर में मैंने बिल्कुल मतलब ज़ीरो कोडिंग करी है, झूठ नहीं बोल रहा, बिल्कुल ज़ीरो कोडिंग करी है।
हम्म। मतलब मेरे को आप होप दे रहे हो सही में, मैंने भी कुछ कोडिंग नहीं करी है अब तक और मेरे को लग रहा है सही में कि भाई अब मैं ही निकालूंगा अगला Microsoft. सही है, मतलब आप आप ये चीज मानते हो सही में कि एक एवरेज बच्चा है जिसने कुछ भी नहीं किया है, मतलब येस या नो में आंसर दो कि कुछ भी नहीं किया है भाई, मतलब उसने शुरू नहीं किया है और शायद वो एक उतने अच्छे कॉलेज का भी नहीं है, वो nsit में नहीं पढ़ रहा है, वो किसी आईआईटी में नहीं पढ़ रहा है, वो बिट्स में नहीं पढ़ रहा है, जादवपुर में नहीं पढ़ रहा है, तो क्या ऐसा बच्चा सही में मतलब निकाल सकता है आपके हिसाब से जो बड़ी वाली कंपनीज है, जो प्रोडक्ट बेस्ड कंपनीज है अपनी Google, Microsoft, अमेजॉन, ये सारी कंपनीज?
तो यार मैं ऐसे लोगों को भी जानता हूँ जिनकी कॉलेज में फाइव सी जी पी ए थी, ठीक है, जो मतलब बिल्कुल ऐसे अच्छे से कॉलेज में नहीं थे, प्राइवेट कॉलेज में थे, एंड उन्होंने बड़ी बड़ी कंपनीज निकाली है, D Shaw, Adobe, Make My Trip, and काफ़ी बड़ी कंपनीज निकाली हैं, जस्ट because वो उन्होंने जब उनकी आंखें खुली उन्होंने अपना भाई पढ़ना वढ़ना थोड़ा शुरू कर दिया, कोडिंग करनी शुरू कर दी।
hmm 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 हम्म हाँ भैया, मतलब ये सब सुनने में ना काफी ज्यादा इंस्पायरिंग लगता है। मैं ना खुद डेटा एनालिटिक्स देख रहा था, तो मैं किसी भी सीनियर के पास जाता हूँ, मैं पूछता हूँ भैया कहाँ से करूँ, तो कहते हैं यार ऑनलाइन कोर्स ले ले। अब मेरे को समझ नहीं आता, ऑनलाइन कोर्स तो भरे पड़े हैं भाई, बहुत सारे बच्चे देख रहे हैं यार, स्कूल के बच्चे देख रहे हैं, फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर। आपके हिसाब से मतलब ऑनलाइन कोर्स से पढ़ना कोडिंग कितना सही है, मतलब है भी सही या नहीं है?
यार ऑनलाइन कोर्सेज सही होते हैं, बताऊँ क्यों? बिकॉज तुम हम तुम अपने टाइम के हिसाब से उनको यूज़ कर सकते हो। जो वीडियोज़ हैं वो तुम्हारे पास है, जब तुम्हारे पास टाइम है तुमने देख लिया, जब तुम्हारे पास टाइम है तुमने कोड कर लिया।
हम्म।
ऐसे फिक्स्ड क्लास नहीं है कि ऐसे चार घंटे की क्लास होगी तुम्हें चार घंटे जाना पड़ेगा, तुम्हें दो घंटे ट्रैवल करना पड़ेगा।
हम्म हम्म।
तो ऑनलाइन कोर्सेज काफ़ी सही होता है, टाइम वगैरह बच जाता है एंड तुम सीख भी बढ़िया लेते हो।
सही है, समझ गया यार। अगर तुम्हें देखने हैं Online Courses, अगर तुम्हें स्टार्ट करना है C plus plus, Java, Python, तो यार Coding Ninjas से तुम स्टार्ट कर सकते हो। भैया एक्चुअली Coding Ninjas का ही कोर्स लिया था निशांत भैया ने भी सी प्लस प्लस का, और आज वो Microsoft में बैठे हैं, ठीक है। तो काफ़ी ज़्यादा यार बढ़िया है ये चीज़। और यार Coding Ninjas की एक चीज़ जो मेरे को सबसे ज़्यादा बढ़िया लगती है वो ये है कि यहाँ पे ना सारी जो फैकल्टी है जो पढ़ा रही है वो टॉप नॉच है। तुम कैसे जज करोगे किसी भी चीज़ को कि वहाँ पे कौन लोग पढ़ा रहे हैं, तो सारे जो यार बड़े बड़े फेसबुक, स्टैनफोर्ड के एलम, ठीक है, अमेजॉन वाले लोग, तो ये सारे लोग यार Coding Ninjas में पढ़ा रहे होते हैं। और इसकी यार 4.9 स्टार रेटिंग भी है Google प्ले स्टोर और ऐप स्टोर पर भी। और मैंने यार बात बात करके, ठीक है, तुम्हारे लिए 15% डिस्काउंट अरेंज करवा दिया, तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, तुम उसको चेकआउट कर सकते हो। एकदम फ्रूटफुल एक्सपीरियंस रहने वाला है यार। तुम्हें किसी भी चीज़, तुम्हें बिगिनर से लेके एडवांस तक जाना है तो तुम कंसिडर कर सकते हो, और डाउट रेजोल्यूशन वगैरह भी एकदम बढ़िया हो जाता है 2-3 घंटे में। तो शॉर्ट सीन है। और आज निशांत भैया Microsoft में बैठे हैं, कल शायद तुम बैठे हो, तो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया सीन है भैया। मतलब एक चीज़ और बता दो मेरे को कि जैसे जब आपने कोडिंग शुरू करी, आपने शायद लेट करी आपके हिसाब से, सेकंड ईयर में अगर आपने करी, जनरली आजकल तो बच्चे फर्स्ट ईयर में ही लग जाते हैं, तो कहाँ से क्या स्टार्ट किया और आगे की मतलब कैसे रही जर्नी, मतलब बिल्कुल स्टार्टिंग से लेके वो Microsoft तक वाली जर्नी।
तो यार मैंने सेकेंड ईयर स्टार्ट होने से थोड़ा पहले स्टार्ट किया था, लाइक एग्जाम्स वगैरह ख़त्म हो गए थे एंड समर ब्रेक था। लॉजिक तो मैं बना ही लेता था हमेशा से, ऐसा नहीं था कि बेवकूफ़ था, तुम में से कोई भी बेवकूफ़ नहीं है, कोई बेवकूफ़ नहीं होता, एवरेज था, बट वही था कि पढ़ नहीं रहा था।
हम्म। हम्म।
जब पढ़ने लगा चीज़ें समझ आने लग गई एंड वही फॉलो करता गया, कोर्स किया, कोर्स करने के बाद फिर डेवलपमेंट थोड़ी बहुत करी, थोड़ी बहुत डेवलपमेंट करने के बाद प्रोजेक्ट्स बनाए, रेज्यूमे बनाया, इंटर्नशिप्स में बैठा, इंटर्नशिप्स में बहुत सारे रिजेक्शंस फेस किए एंड मेरी फिर सैमसंग इंटर्नशिप लगी थी आफ्टर लाइक 15-20 कंपनीज।
हम्म। हम्म।
ऐसा नहीं है कि भाई पहली में बैठे और लग गई, ये एक एवरेज का एग्जांपल है क्योंकि वो कंपनी बीस बीस लोग लेके जाती है and I was one of those 20 people.
<laughs>
अप्रैल में मैंने एक्चुअली पढ़ना स्टार्ट किया था एंड मैंने वो 3-4 महीने बहुत दबा के पढ़ा लास्ट ईयर जब लॉकडाउन चल रहा था, बिकॉज और कुछ करने को था नहीं, एग्जाम्स की कोई टेंशन थी नहीं, किसी भी चीज़ की टेंशन नहीं थी, बस एक ही फोकस था कि भाई हाँ प्लेसमेंट्स के लिए पढ़ना है।
हम्म। हम्म। हम्म।
एंड यार रिसोर्सेज कुछ नहीं चाहिए तुम्हें, इतने सारे यूट्यूब पे फ्री रिसोर्सेज है, मैंने खुद रिसोर्सेज के तो काफ़ी सारी वीडियोस बना रखे हैं, तुम जाके देख सकते हो।
हम्म।
बाकी यार लीट कोड करो, ठीक है, लीट कोड पे क्वेश्चन सॉल्व करो, तुम जी एफ जी करो, तुम कोड फोर्सेस करो, तुम कोड शेफ करो, जो तुम्हें सही लगता है वो करो।
हम्म।
मेन फोकस करना है तुम्हें अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी को इंप्रूव करना है, बस।
हम्म।
कहीं फ़र्क नहीं पड़ता तुम कितने तुम्हारे स्टार हैं कितने तुम्हारे स्टार नहीं हैं, बस अपनी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी को अच्छा कर लो and you are good to go.
हम्म। हम्म। Final question यही होगा कि एक बंदा है फर्स्ट ईयर का, उसने कुछ भी नहीं कर रखा इस पॉइंट पे, उसके लिए मतलब वो कहाँ से शुरू करे एग्जैक्टली, ठीक है, उसने कोर्स ले लिया, उसने सी प्लस प्लस सीख ली, उसने जावा सीख ली, उसके बाद क्या मतलब कंपनीज में घुसने के लिए, वो जो बड़ी कंपनीज है, जो ड्रीम कंपनीज है उसकी, उसमें क्या इनेबल करेगा एक एवरेज बच्चा जिसने कुछ भी नहीं कर रखा? क्योंकि कोडिंग के अलावा भी शायद बहुत चीजें होती है और कोडिंग के अंदर भी कुछ स्पेसिफिक चीजें होती हों, तो वो मतलब थोड़ा।
ठीक है तो यार अ, कुछ और चीज़ें होती हैं अब अगर तुमने लैंग्वेज सीख ली बेसिक डेटा स्ट्रक्चर सीख ली तो ठीक है अब तुम कॉन्टेस्ट वगैरह देना स्टार्ट करो ठीक है। तुम थोड़ी और दूसरी वेबसाइट्स पे भी कोडिंग करना स्टार्ट करो ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व करो उससे तुम्हारी प्रॉब्लम सॉल्विंग एबिलिटी थोड़ी इंप्रूव हो जाएगी।
हम्म।
उसके साथ यार तुम्हें रेज्यूमे में प्रोजेक्ट्स वगैरह डालने होते हैं।
हम्म।
अब प्रोजेक्ट्स तुम्हें बनाने पड़ेंगे प्रोजेक्ट्स बनाने के लिए कोई डेवलपमेंट स्किल सीखना पड़ेगा तुम वेब डेवलपमेंट सीख लो या फिर तुम एंड्रॉयड सीख लो या फिर मशीन लर्निंग सीख लो एंड दो तीन प्रोजेक्ट्स तुम्हारे होंगे रेज्यूमे में तो that will be more than enough and उसके बाद लास्ट चीज़ जो बचती है यार वो तुम्हारे कोर सी एस फंडामेंटल्स होते हैं।
हम्म। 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 समझ गया।
जैसे ओ एस हो गया डी बी एम एस हो गया ऊप्स हो गया कंप्यूटर नेटवर्क्स हो गया।
हम्म।
अभी तुम तुम्हें सुन के ये सारे वर्ड्स ना यार थोड़े अजीब से लग रहे होंगे बट दो साल बाद एक साल बाद जब तुम ये सब पढ़ लोगे तो तुम्हें लगेगा कि हाँ वो जो भैया बता रहे थे वो यही बता रहे थे।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो ऐसी कोई सीन नहीं है ये सब तुम्हें कॉलेज में पढ़ाएंगे।
सही है।
तुम कॉलेज में तुम्हें पढ़ाएंगे तो तुम्हारे पास क्वेश्चंस वगैरह मिल जाएंगे।
हम्म। आपको ऐसी कुछ सक्सेस वाली फीलिंग आती है कि हाँ यार मैं मतलब यूट्यूब में भी मचा रहा हूँ, कंपनी भी उखाड़ ली, बढ़िया कॉलेज, तो कुछ ऐसी फीलिंग आती है, क्या फील होता है? मतलब ये वाली फीलिंग ना मैं उन बच्चों को देना चाहता हूँ जो सही में घर में बैठे हैं और वो डीमोटिवेटेड है किसी वजह से और वो लेजी हैं थोड़े, और वो मतलब मैं चाहता हूँ कि वो उठ के काम करें सही में उस वाले गोल की तरफ, तो वो अच्छा है, मतलब फुलफिलिंग है वो जो सक्सेस मिल रही है।
यार खुशी होती है। तुम अपने पेरेंट्स के फेस पे जब वो तुम देखते हो ना स्माइल या फिर वो खुशी देखते हो तो तुम्हें अंदर से खुशी होती है तो वो वाली फीलिंग मिल रही है।
हम्म।
जब वो देखते हैं कि हाँ यार जो वो चाहते थे वो हो गया टाइप्स तो उनको भी खुशी मिलती है एंड तुम्हें खुद भी खुशी मिलेगी।
हम्म। हम्म। हम्म, हम्म, हम्म। अ, निशांत भैया के चैनल का लिंक दे रहा हूँ डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, सब सब्सक्राइब करो, ठीक है, चैनल को। कुछ भी तुम्हें चाहिए भाई, मतलब प्लेसमेंट से रिलेटेड तुम्हें जो भी ज्ञान चाहिए कि कहाँ से हमें क्या चीज़ करनी है, एक एक रिसोर्स जो तुम्हें चाहिए वो तुम्हें यार निशांत भैया के चैनल पर मिल रहा होगा। मन करे तो इस वीडियो को भी लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना, कुछ लगा लो, पर्चे वर्चे चिपका लो और लग जाओ काम पे। सही है, ठीक है यार, चलो ऑल द बेस्ट यार, and it's a wrap up.